आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
नमस्कार दोस्तों, हम पढ़ रहे हैं हमारी पाठ्य पुस्तक अंतरा में दिए गए प्रस्तुत पाठ कबीर के पद को। इस पाठ में कबीर के दो पदों को लिया गया है। हम भी इस पाठ को दो भागों में पढ़ेंगे। पढ़ते हैं प्रस्तुत पाठ का भाग नंबर एक, जिसमें हम जानेंगे कबीर दास जी के जीवन के परिचय को और प्रस्तुत पाठ में दिए गए पहले पद को सप्रसंग व्याख्या सहित। पढ़ते हैं कवि का परिचय। यानी महान संत कबीरदास का जन्म सन तेरह में बनारस, जो कि उत्तर प्रदेश में आता है, उसके पास लहरतारा में हुआ था। कबीरदास भक्ति काल के निर्गुण धारा यानी ज्ञानाश्रयी शाखा के प्रतिनिधि कवि माने जाते हैं। इनकी प्रमुख रचना बीजक है, जिसमें कबीर साखी, कबीर सबद एवं कबीर रमैनी संकलित है। कबीर की रचनाओं में नाथों, सिद्धों और सूफी संतों की बातों का प्रभाव हमें मिलता है। कबीरदास धार्मिक कर्मकांडों और वेद विचार के विरोधी थे तथा जाति भेद, वर्ण भेद और संप्रदाय के स्थान पर समाज में प्रेम, सद्भाव और समानता का समर्थन वे करते थे। कबीरदास का निधन सन 1518 में हुआ था। तो दोस्तों, यह था महान संत कबीरदास का संक्षिप्त जीवन परिचय। आइए जानें प्रस्तुत पाठ में दिए गए पहले पद को सप्रसंग व्याख्या सहित। तो पद है, अरे इन दोहुन रहा न पाई, हिंदू अपनी करे भड़ाई, गागर छुवन न देई, बेसिया के पायन तर सोवे यह देखो हिंदुआई, मुसलमान के पीर ओलिया, मुर्गी मुर्गा खाई, खाला केरी बेटी ब्याहे, घरई में करे सगाई, बाहर से एक मुर्दा लाए, धोए धाई चढ़वाई, सब सखिया मिली जेवन बैठी, घर भर करे भड़ाई, हिंदुन की हिंदुआई देखी तुर्कन की तुर्काई, कहे कबीर सुनो भई साधो, कौन रहा है जाई। तो दोस्तों, यह था प्रस्तुत पाठ में दिया गया पहला पद। आइए जानें इस पद में आए शब्दों के बारे में। यहाँ दोहुन का अर्थ होता है दोनों, गागर का अर्थ यहाँ पर होता है मटका, बेसिया का अर्थ होता है यहाँ वेश्या, जिसे अंग्रेजी में सेक्स वर्कर भी कहा जाता है। खाला का अर्थ होता है यहाँ मौसी, घरई का अर्थ होता है घर में, जेवन का अर्थ होता है जीमना या भोजन करना, तुर्कन का अर्थ होता है यहाँ पर मुसलमान, राहा का अर्थ होता है रास्ता, साधु का अर्थ होता है साधु संत। तो दोस्तों, यह थे प्रस्तुत पद में आए शब्द। आइए जाने प्रस्तुत पद को प्रसंग और व्याख्या सहित।
इस पद का प्रसंग है, प्रस्तुत पद हमारी पाठ्य पुस्तक अंतरा में संकलित पाठ कबीर के पद से लिया गया है। प्रस्तुत पद में कबीर ने हिंदुओं और मुस्लिमों के धार्मिक आचरणों पर प्रहार करते हुए उनकी कुरीतियों का खंडन किया है। यानी इस पद में कबीरदास जी ने हिंदुओं और मुसलमानों की कुरीतियों का खंडन किया है। आइए जानें उन्होंने यह किस प्रकार किया है। पढ़ते हैं व्याख्या। अरे इन दोहुन रहा न पाई। कबीर हिंदुओं और मुस्लिमों के बारे में कहते हैं कि ये दोनों धर्मों के लोग मार्ग से भटक गए हैं। अरे इन दोहुन रहा न पाई। दोहुन का अर्थ होता है दोनों। अरे ये दोनों रास्ते से भटक गए हैं। हिंदू अपनी करे बढ़ाई, गागर छुबन न देई। हिंदुओं के प्रति कबीर कहते हैं कि हिंदू अपने धर्म को श्रेष्ठ मानता है, लेकिन वह अपने ही लोगों को, अपने से निम्न जाति वाले लोगों को अपने घर का मटका भी छूने नहीं देता है। अपने ही लोगों से वह छुआछूत करता है और वह अपने धर्म की बढ़ाई करता है। यह कैसा हिंदू धर्म हुआ? कबीर आगे कहते हैं कि बेसिया के पायन तर सोबे ये देखो हिंदू आई। हिंदू अपने से छोटे जाति वालों को पानी तो देता नहीं है, वही वह हिंदू वेश्या के पैरों में रात भर सोता है। यह देखो कैसा हिंदू धर्म है। मुसलमान के पीर ओलिया, मुर्गी मुर्गा खाई। हिंदुओं का कटाक्ष करने के बाद कबीरदास जो है मुस्लिमों पर भी तंज कसते हैं। सबसे पहले वह मुसलमानों के धार्मिक गुरुओं यानी पीर ओलियों के बारे में कहते हैं। वह कहते हैं कि पीर ओलिये जो है धार्मिक उपदेश दिया करते हैं, लेकिन वही मुर्गी मुर्गा का मांस खाते हैं, वही जीव जंतुओं को खाते हैं। तो ये कैसे साधु संत हुए? कबीर आगे कहते हैं कि खाला केरी बेटी ब्याहे, घरई में करे सगाई। मुस्लिमों में मौसी की बेटी से ही शादी कर ली जाती है, घर में खून के रिश्ते से ब्याह कर लिया जाता है। खाला केरी बेटी ब्याहे, घरी में करे सगाई। बाहर से एक मुर्दा लाए, धोई धाए चढ़वाई। शादी करते हैं घर में ही और पकवान के तौर पर बाजार से मांस मंगवाया जाता है, उसे साफ कर पकाया जाता है। सब सखियां मिली जेवन बैठी, घर भर करे बढ़ाई। घर के सभी लोग बैठकर उस मांस को बड़े स्वाद से खाते हैं और उसकी तारीफ करते हैं, उस बने हुए मांस की तारीफ करते हैं और उस शादी का वह मनोरंजन करते हैं। तो ये है मुस्लिम धर्म का आचरण। आइए जाने कबीर जी ने आगे क्या कहा है। हिंदुन की हिंदुआई देखी तुर्कन की तुर्काई, कहे कबीर सुनो भाई साधु, कौन रहा है जाई। यहाँ कबीर हिंदुओं और मुस्लिमों के धार्मिक आडंबरों को जानकर कहते हैं कि मैंने हिंदुओं की मान प्रतिष्ठा को जान लिया है, जो झूठे धार्मिक आडंबर करते हैं, और मैंने मुस्लिमों के धर्म को भी जान लिया है, और दोनों ही धर्मों के लोगों का झूठा दिखावा है।
हे साधुओं सुनो, कबीर तुमसे कहता है कि ये दोनों धर्म के लोग ना जाने किस रास्ते पर जा रहे हैं, ये अपना रास्ता भटक गए हैं, ये धर्म के मार्ग पर तो बिल्कुल भी नहीं जा रहे हैं। जहाँ हिंदू एक तरफ अपने धर्म को सर्वश्रेष्ठ मानता है, वही अपने से निम्न जाति वाले लोगों को वह अपने घर का पानी तक नहीं पिलाता है, और वही हिंदू रात भर वेश्या के पैरों में पड़ा रहता है। वही मुस्लिम जो है अपने ही घर की बेटी से शादी कर लेते हैं और बाहर से मांस मंगवाकर बड़े चाव से खाते हैं। ये दोनों धर्म के लोग जो है रास्ते से भटक गए हैं, ना जाने ये लोग कहाँ जा रहे हैं। तो दोस्तों, यह था हमारे पाठ का पहला पद। प्रस्तुत पद में धार्मिक आडंबर करने वालों पर कबीरदास जी ने प्रहार किया है। निडर होकर उन्होंने हिंदू और मुस्लिमों की कुरीतियों को बताया है। पद की भाषा सधुक्कड़ी भाषा है। अनुप्रास अलंकार का यहाँ समावेश है। पद गयात्मक एवं लयात्मक शैली में है। तो दोस्तों, यह था हमारे पाठ का पहला पद। इस पाठ के अगले पद को देखेंगे हम अपनी अगली वीडियो में। धन्यवाद।
Class सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।